जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप कुछ भी लिखिए, आपकी जल्दी से जल्दी सभी मनोकामनाएं पूरी होने लगेंगी। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शुक्र ग्रह के राशि परिवर्तन के विषय में और शुक्र ग्रह से जुड़ी हुई ऐसी पांच बातें जिनका यदि आप ख्याल रखते हैं तो जीवन में धन संपदा की कमी नहीं होती, वैवाहिक संबंध अच्छे बने रहते हैं, संतान सुख इत्यादि की प्राप्ति होती है। और बहुत विस्तार से मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपने जीवन में शुक्र ग्रह से जो भी आप चाहते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, मेरा नाम है neeta vikram. अभी के समय पे मैं इंस्टाग्राम के थ्रू अपना पेड कंसल्टेशन देती हूँ, इसमें आपको फीस देनी पड़ती है और इसके अलावा मैं साहित्य और वेद पुराण इत्यादि का अध्ययन करती हूँ, जिससे मैं आपके लिए अनेक छोटे-छोटे और आसान उपाय लेके आ पाऊँ और आपकी हर तकलीफ दूर हो पाए। तो दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाएं उसके पहले यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो आप सभी को ये वीडियो लाइक ज़रूर करना है, तभी मुझे पता पड़ेगा कि वीडियो आपको पसंद आ रहा है। यदि आप मुझसे कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में लिख के दे सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं शुक्र ग्रह से संबंधित कुछ वैदिक ज्ञान की बातें। शुक्र ग्रह का हमारे ज्योतिष में अत्यधिक महत्व होता है। शुक्र ग्रह का हम सभी के जीवन पे बहुत अधिक असर पड़ता है। शुक्र ग्रह के अंतर्गत तीन नक्षत्र आते हैं। शुक्र ग्रह मीन राशि में उच्च के होते हैं एवं कन्या राशि में नीच का फल देते हैं। शुक्र ग्रह की दो राशियां हैं, वृषभ एवं तुला राशि। शुक्र ग्रह को भौतिक सुख सुविधाओं, धन, संपत्ति इत्यादि से जोड़ के देखा गया है। शुक्र ग्रह विवाह के कारक होते हैं, संतान उत्पत्ति के कारक होते हैं। इसके विपरीत जिन लोगों की कुंडली में शुक्र ग्रह खराब होता है उन्हें घर, गर्भपात या फिर निसंतानता जैसे रोगों से भुगतना पड़ता है। आपके शरीर में आपकी आंखें और किडनी के यदि कोई बीमारी होती है तो वो भी शुक्र ग्रह के कारण होती है। शुक्र ग्रह एक राशि में तेईस दिन में अपना गोचर करते हैं। जब भी कोई ग्रह अपनी राशि को परिवर्तित करता है उसके अनुरूप हमारे जीवन में भी परिवर्तन होने लगता है। अब ये परिवर्तन पॉजिटिव है या नेगेटिव है, या आप खुद अपनी दिनचर्या को देख के पता कर सकते हैं। यदि अचानक से आपके घर में आपके शादीशुदा रिश्तों में खटास पड़ने लगे या फिर आपके भौतिक सुख सुविधा में कमी आने लगे तो कहीं ना कहीं इस पे आप शुक्र के गोचर का असर समझ सकते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि शुक्र देव शुक्र असुरों के गुरु भी हैं, इसलिए उनका ज्योतिष में एक विशेष स्थान है।
शुक्र ग्रह को अच्छा करने के लिए आप नियमित रूप से कुछ छोटे छोटे उपाय ज़रूर करें, जिससे आपके जीवन में कोई कष्ट ना आए। सबसे पहले जानते हैं शुक्र ग्रह का गोचर कब है। कल 28 मई 2021 की तारीख है, शुक्रवार का दिन है, ज्येष्ठ मास की द्वितीया तिथि है और कल रात में 11 बजे के आसपास शुक्र ग्रह मिथुन राशि में आएँगे। वह वृषभ राशि में थे, अब वह मिथुन राशि में आ जाएँगे। 22 जून दोपहर दो बजे तक वह मिथुन राशि में ही रहेंगे। उसके बाद वह राशि परिवर्तन करके कर्क राशि में चले जाएँगे। तो जब शुक्र ग्रह मिथुन राशि में होंगे, उस समय पे यदि आपको किसी प्रकार की भी पीड़ा या किसी प्रकार का भी आपको लगता है कोई परेशानी है तो कुछ छोटे उपाय आप ज़रूर कर सकते हैं। शुक्र ग्रह को अच्छा करने के लिए सफ़ेद गाय को भोजन कराना बहुत अच्छा फल देता है। आप जो भी खाना खाएँ, उस खाने में से कुछ भोज्य पदार्थ ज़रूर निकालें और गाय के निमित्त उन्हें रखते जाएँ और सफ़ेद गाय को उन्हें भोजन स्वरूप ज़रूर अर्पित करें। आपका शुक्र ग्रह अच्छा होगा। शुक्र ग्रह को अच्छा करने के लिए हल्के रंग के वस्त्र, सफ़ेद अथवा गुलाबी वस्त्रों को आपको धारण करना चाहिए। ये वस्त्र आपके शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए मदद करते हैं। शुक्रवार के दिन पे माँ लक्ष्मी का पूजन करने से भी आपके जीवन में धन की वृद्धि होती है। शुक्रवार के दिन पे अपने घर में श्रीयंत्र का पूजन करें, माता वैभव लक्ष्मी का पूजन करें या फिर घर पे सोलह मंत्रों वाले श्री सूक्त का पाठ करने से भी धन और लक्ष्मी आपके घर में खिंची चली आती हैं। इस उपाय को आप नियमित भी कर सकते हैं। इससे आपके घर में भौतिक सुख सुविधाओं की वृद्धि तो होती ही है, साथ ही साथ सभी प्रकार के कलेश, शोक इत्यादि भी दूर होने लगते हैं। शुक्र ग्रह अच्छा करने के लिए आप किसी ज्योतिष से पूछ के या किसी अच्छे ज्योतिषाचार्य को अपनी कुंडली दिखा के हीरे या ओपल जैसे रत्नों को धारण कर सकते हैं। ये भी आपको कई प्रकार से मदद करते हैं, जिससे कि आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी बढ़ती है। शुक्र ग्रह को अच्छा करने का एक और अचूक उपाय है, आप शुक्रवार के दिन पे व्रत रख सकते हैं। neeta vikram चैनल पे मैंने शुक्रवार के व्रत की कई विधि बताई हुई हैं। माँ वैभव लक्ष्मी का व्रत भी शुक्रवार के दिन पे रखा जाता है। पर दोस्तों, जब हम शुक्रवार का ग्रह के लिए व्रत रखते हैं, उस दिन पे हम भोजन नहीं करते, अनाज नहीं खाते, केवल मीठा भोजन ग्रहण करके शुक्रवार के दिन पे व्रत रखा जाता है, जिससे कि आपके जीवन में धन, मान सम्मान और पैसा इत्यादि आपको प्राप्त होने लगे।
दोस्तों, शुक्र ग्रह को अच्छा रखने के लिए हमें नियमित साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जिन लोगों को बहुत अधिक पसीना आता है, जिनके शरीर से अत्यधिक दुर्गंध आती है, उन लोगों को ऐसे समय पे डिओड्रेंट या किसी न किसी खुशबूदार चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि यदि आपके पास से किसी भी प्रकार की दुर्गंध आती है तो यह आपके शुक्र ग्रह पे बहुत खराब असर डालती है और आगे आने वाले समय में आपको बीमारियां तक दे सकती है। इस बात से आपको हमेशा बचना चाहिए। और आपको एक और छोटा सा अचूक उपाय बता रही हूँ। यदि आप चाहते हैं आपके जीवन में मान सम्मान और आपकी तरक्की बढ़ती जाए, तो आप चाहे आदमी हो चाहे औरत, आपको अपने पति अथवा पत्नी के साथ कुछ समय बहुत ही प्यार के साथ बैठना चाहिए। उनके हाथ पकड़ के बैठिए, चाहे आप उनके पास में बैठिए, पर एक आंतरिक स्नेह का आप दोनों को अनुभव ज़रूर होना चाहिए। जिस घर में पति पत्नी के बीच में आंतरिक स्नेह नहीं होता, उस घर में सभी प्रकार के सुख सुविधाएं होने के बावजूद उस घर का वातावरण अच्छा नहीं होता, तरक्की नहीं आती, पैसे की तंगी निरंतर बनी रहती है। वहीं यदि आपकी पत्नी आपके प्रति समर्पित है और वो आपके प्रति स्नेह का भाव रखती है, तो आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने लगते हैं। इन बातों का ध्यान सदैव रखना चाहिए। घर की लक्ष्मी का अनादर नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ जब आप खाना खाएं तो उस समय पे आपको भोजन अपनी थाली में नहीं छोड़ना चाहिए। जो लोग अपनी थाली में झूठा भोजन छोड़ते हैं उनके कई ग्रह नकारात्मक परिणाम देने लगते हैं। तो दोस्तों, शुक्र ग्रह का गोचर अब प्रारंभ होने वाला है, तो कल से यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी महसूस होगी तो आप ये कुछ उपाय करें, इससे आपको पॉजिटिविटी भी मिलेगी और आपकी लाइफ में बहुत सारे अच्छे बदलाव आएंगे। इन छोटे-छोटे उपायों को आप वैसे भी निरंतर कर सकते हैं, इससे शुक्र ग्रह मजबूत होगा तो आपके जीवन की कई समस्याएं दूर होने लगेंगी। Neeta vikram चैनल पे ऐसे कई सारे दर्शक हैं जो इन छोटे-छोटे उपायों को करते हैं। किसी-किसी का दो तीन महीने में ही घर बन गया है, किसी-किसी के जीवन में बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन आए हैं। जब लोग आके मुझे बताते हैं कि चैनल पे वीडियो देखने के बाद कुछ उपायों को निरंतर कुछ समय तक करने से उनके जीवन में इतने अद्भुत परिवर्तन हुए हैं, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि आप सब इन बातों को मान रहे हैं और आपके जीवन में पॉजिटिविटी आ रही है। दोस्तों, यदि आज का वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करके अधिक से अधिक लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें। देखिएगा आपके जीवन में भी शुक्र ग्रह के अच्छे प्रभाव ज़रूर देखने मिलेंगे। अगला वीडियो लेके आपसे जल्दी ही मिलूंगी। जय माता रानी दोस्तों।